स्वागत है हमारे चैनल पर। हम आज आपके लिए लेकर आए हैं QUIZ ABHYAS Class-7 का गणित विषय का, जो कि सप्ताह 18 का है और 6 नवंबर 2021 को दिया गया है। तो शुरू करते हैं पहला सवाल। यहाँ हम एक संख्या देख रहे हैं, चार सही पाँच बटे छः बराबर, लाइन के नीचे लिखा हुआ है छः। तो ऊपर जो संख्या है वो क्या होगी, इसको एक बार हम साधारण भिन्न में बदल लेते हैं। चार गुणा छः यानी कि चौबीस और पाँच ऊपर जोड़ देंगे तो चौबीस और पाँच उनतीस, तो यानी कि हमारी संख्या होनी चाहिए अज्ञात संख्या उनतीस होनी चाहिए यहाँ पर। देखते हैं प्रश्न, अज्ञात संख्या ज्ञात कीजिए। तो इसका सही उत्तर है उनतीस, यानी कि तीसरा ऑप्शन। अगले प्रश्न में फिर से हम देख रहे हैं, एक आयत में कुछ संख्याएँ दी हुई हैं। एक नंबर पे है इक्कीस बटे दो बराबर ग्यारह सही एक बटे दो, यानी कि साधारण भिन्न को मिश्र भिन्न में बदला है। फिर है सात बटे छः बराबर एक सही एक बटे छः, नौ बटे दो बराबर चार सही एक बटे दो, ग्यारह बटे चार बराबर दो सही तीन बटे चार। प्रश्न पूछ देखते हैं क्या पूछ रहा है। दिए गए चित्र में कौन सा विकल्प गलत है, यानी कि गलत किसको बनाया है। तो यदि हम पहले में देखते हैं इक्कीस में दो का भाग लगाते हैं तो ग्यारह सही एक बटे दो आ रहा है, तो ये गलत है। यानी कि इक्कीस में जब हम भाग लगाते हैं तो दस सही एक बटे दो आना चाहिए, जबकि यहाँ पर ग्यारह सही एक बटे दो दिया हुआ है, इसलिए हमारा आंसर होगा एक, ऑप्शन नंबर एक। अगला प्रश्न है माइनस पच्चीस गुणा सत्रह प्लस तेरह गुणा माइनस पच्चीस का मान कौन सा विकल्प दर्शाता है। तो इसका हम हल करके देखेंगे, माइनस पच्चीस गुणा सत्रह प्लस तेरह गुणा माइनस पच्चीस, इनको अगर हम हल करेंगे तो हमारा उत्तर होगा माइनस सात सौ पचास, यानी कि चौथा ऑप्शन हमारा सही उत्तर है। सही कथन का चयन कीजिए। योग और विभाजन पूर्णांकों के लिए क्रम विनिमेय हैं। गुणज, गुणन और विभाजन पूर्णांकों के लिए क्रम विनिमेय हैं, गलत है ये भी। गुणन और योग पूर्णांकों के लिए क्रम विनिमेय, ये बात सही है बिल्कुल। जो गुणन और योग होता है वो पूर्णांकों के लिए क्रम विनिमेय होता है, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, दी गई शर्तों पर विचार कीजिए। शर्त ए आठ कोमा माइनस पाँच और ग्यारह का गुणन। शर्त है बी में दस माइनस दस दो और पंद्रह का विभाजन। उपरोक्त शर्तों में कौन साहचर्य गुणधर्म को व्यक्त करता है? तो इसमें उत्तर होगा केवल शर्त ए।
क्योंकि इसमें गुणन जो क्रिया है वो साहचर्य गुणधर्म को व्यक्त करती है और बी शर्त में विभाजन दिया हुआ है, ये इस शर्त को पूरा नहीं करते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर एक हमारा सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं का माध्य क्या है? तो इसमें उत्तर फिक्स है, चौथा ऑप्शन पाँच पॉइंट पाँच। अगला प्रश्न है, एक सौ बारह, एक सौ दस, एक सौ बारह, एक सौ चौदह, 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 एक सौ सोलह, एक सौ सोलह, एक सौ अट्ठारह का बहुलक क्या है? हम यहाँ देख रहे हैं एक सौ चौदह कई बार आई है, सबसे ज़्यादा बार आई है, जो सबसे ज़्यादा बार होती है संख्या वो बहुलक होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा एक सौ चौदह। पैंतीस कौमा बत्तीस, पैंतीस, बयालीस, अड़तीस, बत्तीस, चौंतीस का माध्यक ज्ञात कीजिए। तो माध्यक किसका होगा? पैंतीस। हम इनको आरोही क्रम में इन संख्याओं को हम जमा लेंगे। बत्तीस, बत्तीस दो बार आया है, उसके बाद पैंतीस, एक दो दो बार आया है, उसके बाद में आएगा, ओ सॉरी, बत्तीस, पैंतीस से पहले आएगा यहाँ चौंतीस, जो कि एक बार आया है, उसके बाद में बयालीस। कितनी संख्या है? एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः और एक और रह गई है अड़तीस, यहाँ अड़तीस आ जाएगा। तो बीच में जो संख्या आएगी वो होगी पैंतीस, तो इसका ऑप्शन नंबर एक हमारा सही उत्तर होगा। इस तरह से बच्चों यह है आज का क्विज अभ्यास पूरा होता है, जो कि कक्षा सात का विषय गणित का था। आगे के क्विज अभ्यास जो इसकी इसी क्लास के आए हैं देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। धन्यवाद।